फैसला मोदी सरकार का और कमाई आपकी अगर आप भी सिर्फ पचास हजार रुपे इन्वेस्ट कर अपना खुद का धंधा शुरू करना चाहते हैं तो ये सुनहरा मौका अपने हाथ से मत जाने दीजिएगा देर मत कीजिएगा मोदी सरकार एक दिसंबर से पूरे देश में नेशनल हाईवे के सभी टोल प्लाजा से गुजरने वाले वहनों के लिए फास टैग अनिवार्रे करने जा रही है सरकार का ये फैसला जहां टोल प्लाजा पर लंबी भीर से आपको राहत दिलाएगा आपका वक्त और इन्धन बचाएगा प्रदूशन को रोकेगा तो वहीं आपको गमाई का शांदार मौका भी देगा मोधी सरकार के इस फैसले से आप अपनी कमाई कैसे कर सकते हैं चलिए आपको ये बता देते हैं इसके लिए बस आपको चाहिए एक लैप्टॉप या डेस्क्टॉप, एक प्रिंटर, एक बायोमेट्रिक डिवाइस और साथ में 50,000 रुपए बस आप भी बन सकते हैं, फास्ट टेक के पॉइंट ओफ सेल एजेंट्ट इसके लिए कोई भी भारतिय नागरिक आवेधन कर सकता है लेकिन ऐसे लोग जो मौझूदा वक्त में आर्टियो एजेंट्ट है कार डीलर, कार डेकोर या ट्रांसपोर्टर है कोई P.U.C. सेंटर या फ्यूलिंग सेंटर चलाते हैं या फिर इंशुरेंस एजेंट हैं, उन्हें प्रात्मिक्ता दी जाएगी देश भर के हाईवे पर चलने वाले ऐसे वाहनों जिनके पास फास्ट टेक नहीं है उन्हें आप ये बेच सकते हैं फास्ट टेक एक इलेक्ट्रोनिक टोल कलेक्शन तकनीक है जो नेशनल हाईवे के टोल प्लाजा पर उपलब्ध होती है ये तकनीक रेडियो फ्रिक्विंसी आइडेंटिफिकेशन के प्रंस्पल पर काम करती है फास्ट टेक को वहनों के विंड स्क्रीन पर लगाया जाता है ताकि टोल प्लाजा पर मौजूद सेंसर इसे रीट कर सकी जब कोई भी वहन टोल प्लाजा पर फास्ट टेक लेन से गुजरता है तो आटोमेटिक ग्रूप से टोल चार्ज कट हो जाता है मौदी सरकार की ये नई तकनीक अब आपके लिए कमाई का जरिया बनने के लिए भी तैयार है